Staircase की railing बनवानी है बट नहीं समझ में आ रहा कि एमएस में बनवाऊं कि एसएस में बनवाऊं। आजकल बिल्डर्स ना बहुत ज़्यादा एमएस का यूज़ कर रहे हैं बट मैंने सुना है कि यार एमएस में तो जंक लग जाता है। बट फिर वो कैसे यूज़ कर रहे हैं? लाइक बहुत सारे सवाल हैं, किसकी क्या कॉस्टिंग आती है, कौन सा बेस्ट मटेरियल है, किसकी लुक ज़्यादा अच्छी आती है। यार मैं तो बहुत कंफ्यूज हूँ। अगर आपको भी है ये सारी कंफ्यूजन एंड अपने नए घर में staircase पे railing लगवानी है बट समझ नहीं आ रहा कि पैसा कहाँ पे खर्च करे, कौन सा राइट तरीका है, तो welcome back to our channel. I am architect Bhavna. आज हम बात करने वाले हैं कि staircase के लिए कौन सा मटेरियल बेटर है, किसकी क्या कॉस्टिंग आती है एंड किसमें क्या क्या डिज़ाइन हम बना सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं video. सबसे पहले बात करते हैं एमएस की। तो एमएस होता है माइल्ड स्टील। तो आजकल एमएस बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है। उसका रीज़न क्या है? Because MS थोड़ा चीप है as compare to SS stainless steel and MS में ना बहुत सारे designs बना सकते हो, लाइक कितने मर्जी भी प्ले कर सकते हो। जो कारीगरी होती है, लाइक जो कार्विंग्स होती है, वो एसएस में आपको नहीं मिल पाती, लेकिन एमएस में आप बहुत हद तक बना सकते हो। तो जितने भी आज आजकल कंटेम्प्रेरी हाउस बन रहे हैं जहाँ पे हम कंटेम्प्रेरी थीम का यूज़ कर रहे हैं, तो थीम के साथ ना हमें staircase में कार्विंग्स ऐड करनी पड़ती है। जो कार्विंग्स है वो कार्विंग्स हम हमेशा एमएस में ही ऐड कर पाते हैं, एसएस में ऐड नहीं कर पाते, इसलिए आजकल एमएस ज़्यादा यूज़ हो रहा है। अगर मैं बात करूँ कॉस्ट की, आ, तो विद लेबर आपको पर केजी एमएस कॉस्ट करता है वन फोर्टी रुपीज़। एंड जो एसएस है वो दो ग्रेड्स में आता है, 202 एंड 304, जो अक्सर हम अपने घर में यूज़ करते हैं। तो 202 आपको कॉस्ट करता है रनिंग फीट छः सौ रुपये के आसपास एंड 304 कॉस्ट करता है साढ़े आठ सौ रुपये रनिंग फीट। हम एसएस को रनिंग फीट में ही नापते हैं। अगर मैं बात करूँ हाइट की, तो जो staircase है उसमें जो railing है उसकी स्टैंडर्ड हाइट होती है तीन फीट। आप अगर घर में बच्चा है तो आप तीन फीट छः इंच तक ले सकते हैं, इससे ऊपर उसकी हाइट नहीं होती। हमेशा staircase की railing ना रनिंग फीट में ही नापी जाती है। अगर मैं बात करूँ कि किसमें स्ट्रेंथ ज़्यादा है, तो ऑफकोर्स एसएस में स्ट्रेंथ ज़्यादा है, because SS बहुत स्ट्रॉन्ग मटेरियल है एज कंपेयर टू एमएस। रही बात मेंटेनेंस की, तो एसएस के अंदर कोई भी मेंटेनेंस नहीं है, उसको सिर्फ गीले कपड़े से साफ करना होता है, वो ईजिली क्लीन हो जाता है। एंड एमएस को आपको मेंटेनेंस फ्री बनाना पड़ता है सही प्रोडक्ट यूज़ करके। It means अगर आपने एमएस का staircase घर के अंदर यूज़ किया है, कोई धूप हवा पानी उसको नहीं लगने वाला, तो उस केस में आपको एमएस के ऊपर डीको पेंट ही करना है, कोई और पेंट नहीं यूज करना। एंड सेकेंड केस, अगर घर के बाहर यूज कर रहे हो, एमएस की railing बालकनी में है या, कि, या फिर staircase ओपन में है, तो आपको पाउडर कोटिंग ही करवानी है एमएस के ऊपर, ताकि उसके अंदर कोई भी जंक ना लगे। अगर मैं बात कर रही हूँ ड्यूरेबिलिटी की, तो ऑफकोर्स एसएस बहुत स्ट्रांग है, वो बहुत लॉन्ग लास्टिंग भी रहता है, बहुत ड्यूरेबल भी है।
एमएस में आपको होता है कि यार कभी ना कभी 10-15 साल में जंग खा जाए, उसके बाद फिर से उसको रीपेंट करने का एक वो चीज़ रहती है एमएस के साथ। एंड अगर मैं बात करूँ वेट की कि किसमें वेट ज़्यादा है तो ऑफकोर्स एसएस में वेट कम होता है एंड एमएस में थोड़ा वेट ज़्यादा होता है, वो थोड़ा सा हेवी मटेरियल है as compare to SS. And अगर मैं बात करूं कि यार जो आपका एमएस है उसको आप किसी भी शेप वेप में कैसे भी तोड़ मोड़ के यूज़ कर सकते हो, वो चीज़ एसएस के साथ नहीं होती। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हम एसएस में नहीं बना पाते। सेकेंडरी चीज़, सबसे बेस्ट चीज़ क्या होती है, एमएस को ना आप अपने अकॉर्डिंग पेंट करा सकते हैं, उसकी वजह से जो भी आपकी थीम जा रही है घर के अंदर उसके अकॉर्डिंग उसको उस थीम में ढाल सकते हो। एंड जो एसएस है वो एक सिंगल ही कलर में आता है, स्टील कलर होता है, तो वहां पे वो थोड़ा सा ड्रॉबैक है एसएस का, इसलिए आजकल एमएस ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं लोग कि बिकॉज एमएस को हम अपने अकॉर्डिंग अपने इंटीरियर में कैसे भी यूज़ कर सकते हैं, उसको वाइट पेंट करा सकते हैं, ब्लैक पेंट करा सकते हैं, इवन ग्रे पेंट करा सकते हैं, जो भी आपका इंटीरियर का थीम चल रहा है उसके अकॉर्डिंग वो कलर एमएस को दे सकते हैं। एंड एमएस की आजकल हम लोग सीएनसी कटिंग में भी बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं railing, उसकी भी काफ़ी अच्छी लुक एंड फील आती है। तो एट द एंड मैं यही कहूँगी कि दोनों अपनी जगह अच्छी हैं, आप अपने इंटीरियर के अकॉर्डिंग उसको यूज़ कर सकते हो, दोनों ही ड्यूरेबल है, दोनों ही लॉन्ग लास्टिंग है, कोई फर्क नहीं आता, बस सही पेंट यूज़ करना है एमएस के ऊपर। तो अगर आपका जो घर है ना वो कंटेम्प्रेरी थीम पर है, या फिर आपको staircase में जो staircase की railing है उसमें कलर चाहिए ब्लैक वाइट ग्रे, तो आप एमएस में जाओ। एंड एमएस में बहुत सारे डिज़ाइन ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं, वरना अगर आपको चाहिए कि यार सिंपल सोवर staircase रखना है तो आप जा सकते हो एसएस के अंदर। वन टाइम कॉस्ट है, थोड़ी सी कॉस्टली पड़ती है, लेकिन लॉन्ग टाइम के लिए आपको उस पर दोबारा पैसा डालना नहीं पड़ेगा। एंड उसमें भी बहुत सारे designs बन सकते हैं। बस एक चीज़ का ध्यान रखना डिज़ाइन सिलेक्ट करते वक्त कि जो हैंडरेल होता है उसमें अच्छा खासा ग्रिप होना चाहिए, बिकॉज वो मेन चीज़ है, आप उसको सबसे ज़्यादा यूज़ करते हो, उसमें ग्रिप होना चाहिए। एंड सेकेंड चीज़, जब भी staircase इंस्टॉल हो जाए तो उसको हिला के देना कि वो हिलनी नहीं चाहिए, वो टोटली अच्छे से फिक्स होनी चाहिए, बिकॉज बहुत ही सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने बहुत बार देखा है, कई बार ना उसमें वाइब्रेशन आ रही होती है तो वो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छी चीज़ नहीं है, इट मीन्स वो ढंग से फिक्स नहीं हुई है। तो इन दो बातों का आपको ध्यान बहुत अच्छे से रखना है। एंड अगर घर में बच्चे हैं तो ऐसा डिज़ाइन सेलेक्ट करना जिसके अंदर दो railing के बीच में गैप कम हो, ताकि कोई भी बच्चा उसमें से पास ऑन ना हो सके। So guys that's all for the video. If you like it तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you guys for watching.